हलो एब्रिबन वेलकम बैक तू निंजा प्रैप दिस इस कपिल गोयल यहर एडुकेटर एंटर फो पीजी फजिक्स तो सावित्री भाई फुले यूनिवास्टी पुने का यूजी एंट्रेंस एक्जाम और पीजी एंट्रेंस एक्जाम दोनों ही प्रपूस्ड है जून के 14 से लेके 16 तक ये एक्जामिनेशन होने वाल है इसकी इन्फोमेशन में आपको प्रवाइड करा चुका हूँ जब इसका नौटिफिकेशन आउट हुआ था तभी मैंने इसका एक वीडियो कर दिया था काफी दिनों से बच्चों के वाट्स अप पर भी और इसके अलावा जो मैंने वीडियो किया था उसके बारे में कुछ बता दीजिए इसका सलेबस कहां से मिलेगा इसके अलावा इसके अगर प्रिवियस यर क्वेशन पेपर है तो वो कहां से अवैलेबल होंगे थोड़ा बहुत इस पार्ट के उपर भी हम डिसकेशन करेंगे साथी साथ हम य सी फिजिक्स एंट्रेंस एक्जाम की प्रिपरेशन कर रहा है उसकी क्या स्ट्रेजी होनी चाहिए और कितने नंबर पर यह जो तुमारा एक्जाम है यह क्लियर हो जाएगा तो जो भी लोग प्रिपेर कर रहे है या जो भी लोग देने वाले हैं एस पी पी यू ऑनलाइन एक्जाम तो सबसे पहले मेरी रिक्वेस्ट रहेगी कि वीडियो को प्लीज लाइक जरूर कर दे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है जितने भी वीवर्स हैं इस चैनल को देख रहे है और जिनोंने अभी तक भी चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल क 75x पे देखेंगे तो जल्दी ये वीडियो आपका cover हो जाएगा तो चलिए भई बात कर लेते हैं सबसे पहले exam pattern की तो exam जो है आपका total 100 marks का ये exam होने वाला है जो दो section में होगा और exam में जो पहला section है उसके अंदर आपके 20 marks के question आएंगे जिसको section A बोला गया है तो section A में general knowledge के aptitude के logical reasoning के comprehension के question होगे ये वो section है जिससे आपका score बनेगा ये वो वाला section है जिससे आपका ठीक ठाग score बन जाएगा section B जो है वो आपका subject specific रहेगा यानि कि जिस भी subject के लिए आप apply कर रहे है जिस भी subject के लिए चाए PG में चाए PG में आप apply कर रहे है उसके जो questions है वो section B के अंदर आएंगे और ये overall 80 marks का रहेगा जो total आपका exam होने वाला है वो 100 marks का होने वाला है with multiple choice question multiple choice question आएंगे और कुछ एक programs के अंदर descriptive question भी आपको देखने को मिलेंगे negative marking के अगर बात कर ले तो one fourth negative marking रहेगी यानि कि अगर आपका कोई भी question गलत हो जाता है तो उसके against आपको one fourth mark reduce हो जाएंगे यानि कि एक number का एक question हो गया total 100 question हो गया आपने कोई भी गलत question कर दिया तो point two five marks जो आपके वो है deduct हो जाएंगे तो यह तो बहुत basic से information है कि exam pattern क्या रहने वाला है तो इसी भी course के लिए आप apply कर रहे है section A सभी के लिए comment रहेगा और section A जो वो ऐसा section है जिसको आप preparation करके जाते हैं तो यह exam के अंदर आपको S दिला सकता है यानि कि यह जो बीस marks होते हैं जिसमें यह general knowledge, aptitude, comprehension आप से इसको आप ठीक ठाग पढ़के जाते हैं 20 question आते हैं तो 20 में से आराम से 12-13 नंबर का आप आराम से score कर सकते हैं ठीक ठाग आप पढ़ाई करके जाते हैं PG के लिए वो क्या है तो post graduate जितने भी exam होने वाले हैं वो post graduation के entrance के exam 14 से और 16 तक proposed है इसका जो admit card है वो 5 दिन पहले आएगा admit card जो है वो कब आएगा 5 दिन पहले है यानि कि 14 से 16 तक exam proposed है तो करीबन करीबन 9th of June के आसपास आपके जो admit card है वो आ जाएगे कौन सी city में आपका exam होना है वो आ जाएगा entrance exam का जो time होगा वो होगा 2 hours हो question जो आपको करना है वो 2 गंटे में मिलेंगे दोनों sections एक साथ आएंगे ऐसा नहीं है कि section A पहले आ रहा है उसके बाद section B आएगा section A और section B दोनों साथ में आएंगे जो marks हैं वो आपके कितने आए हैं वो आपको university की website पर भी पता लगेंगे उसके लिए university की website को आपको continuously visit करता रहना पड़ेगा फिर मैंने आपको जैसा कि बताया कि जो admit card है वो आप university की website से ही download कर पाएंगे और वो 5 दिन पहले यानि कि अगर हम यहाँ पर देख रहे हैं कि 14th है तो almost आप मान के चलो कि 9th of June तक आपके admit card जो है university की website से आप download कर सकते हैं उसको download करने के लिए आपको आपका जो login ID है और व अपने form fill क्या होगा तो उससे आपको वो admit card download हो जाएगा तो यह तो बात होगई कि entrance exam का pattern क्या रहने वाला है और उसके बाद जो schedule है exam का वो क्या है अब मैं यह बात कर लेता हूँ physics के अलावा physics के लिए हम भी detail में बात करेंगे बाकी जो subjects है उनके लिए अगर मैं बात करू तो मैं यह कहूँगा कि PG entrance की अगर आप preparation कर रहे हैं तो ऐसा syllabus की मैं बात करूँ तो syllabus जो है वो हर university जो university का जो भी department है और example आप apply कर रहे है chemistry के लिए तो chemistry का जो department है उसकी जो page बना हुआ है उन्हें university chemistry department का जो page बना हुआ है वहाँ पर इसका syllabus आपको बिल जाएगा हाला कि syllabus बहुत detailed syllabus नहीं है उसमें केवल सिर्फ इतना लिख दिया गया है कि यह subject आएंगे उनके अंदर क्या पूछा जाएगा ऐसा कुछ वहाँ पर mention नहीं है तो अगर आपको syllabus ही जानना है तो आप यह जान लिजे आपको कोई भी subject है let's suppose आपका subject है physics तो आप ऐसा डाल दीजे Google प बात कर रहा हूं कि university का जो department है उसके page पर आपको मिल जाएगा तो direct वहीं वह page का आपको link मिल जाएगा तो वहाँ से आपको syllabus चेक कर सकते हैं जैसा कि मैंने का बहुत detailed syllabus नहीं है केवल और केवल subjects mention है कि यह subject आने है उनका weightage कुछ भी नहीं है अला कि यह बड़ा खराब लग यह provide कराना चाहिस ले बस और इसके अलावा जो अगर बात करें previous year questions की तो previous year question इसके कहीं भी available नहीं है अगर आप search भी करेंगे आप Google search करेंगे तो भी आपको available नहीं होंगे तो PYQs के चकरों में आप पढ़ रहे हैं तो PYQs में इतने जादा available नहीं है मैं यह कहूंगा कि आपको जो भी MSC entrance exam की preparation कर रहे हैं तो है वो किसी भी subject के लिए कर रहे हो आपके जो graduation के last year के subject है last year के जो यानि की third year के subject है उनको आप especially focus करके चलना क्योंकि जादा तर जो मैंने MSC entrance जितना मेरा experience है मैंने देखे MSC entrance exam होते हुए तो वहाँ पर जादा तर जो weightage रहता है वो last year के जो subject रहते हैं last year के उसके अलावा जो 5th exam के subject रहते हैं last के 5th 6 के दोनों उसके अलावा 4th के जो subject रहते हैं वहाँ से जादा तर question पूछे जाते हैं और उसके अलावा section A वो सभी को उसके उपर काम करना है अगर मैं बात करूँ कि कितने number पर clear हो जाएगा तो अगर मैं general की मैं बात करूँ तो 60 मेरे इसाब से safe score होना चीए बाकी number of seats के उपर depend करता है किस department में seats हैं अगर किसी department में seats ज़ादा है तो यह 60 से कम भी चला जाएगा और किसी department में seats कम है तो यह 60 से उपर भी चला जाएगा पर overall अगर मैं बात करूँ तो 60 number एक safe score रहेगा अगर आपके 7 number आजाते हैं तो आपका easily selection हो जाता है अब मैं especially बात करूँगा इस वीडियो में MSC physics entrance exam के लिए आपको कैसे prepare करना है तो चलिए बात करते हैं MSC physics की सबसे पहले intake क्या है तो अगर मैं MSC physics entrance exam के बाद जहाँ यहाँ पर intake है उसकी में बात करूँ तो यहाँ पर दो जो segment में आपको जो है entrance मतलब admission मिलता है एक मिलता है MSC physics जिसके अंदर 90 seats है और यह वाला जो program है यह totally पुने university चला रही है और दूसरा जो है जो IUCAA के साथ पुने university मिलकर चला रही है उसके अंदर 20 seats के अगेंस्ट आपको admission मिलता है अगर यह 90 seats वाले के लिए मैं देखूं तो इसकी eligibility क्या ह mathematics या electronics science chemistry and mathematics candidates with engineering degree जो जिनके पास engineering की graduation किया हुआ है वो भी इसके अंदर apply कर सकते है अगर मैं जो यह IUCAA के साथ जो astrophysics का जो program है इसके अंदर मैं बात करूँ कि इसके अंदर क्या eligibility criteria होना चाहिए तो यहाँ पर जो admission मिलता है वो joint entrance exam यानि कि just के थूँ यह entrance exam के थूँ यह 20 seat तो अटा दो यानि कि आपको जो entrance के बाद SPPU entrance के बाद जो admission मिलेगा इन 90 seats के against admission मिलेगा और 90 seats बहुत होती है यह बहुत ज़्यादा seats होती है 90 seats syllabus की बात कर लेते हैं तो जैसा कि मैंने आपको कहा शुरू में कि syllabus बहुत detailed में mention नहीं है जबल subjects के नाम लिख दिये गए हैं कि यह subjects आपको पढ़ने है तो कौन कौन से subject आ रहे हैं तो electricity and magnetism आने वाला है thermodynamics and statistical mechanics आने वाला है electronics पूछा जाएगा classical mechanics quantum mechanics atomic and nuclear physics mathematical methods solid state optics यह 9 subjects है जो आ entrance exam में यही question है और सवाल यह है कि यह 9 subjects आप 15 दिनों में कैसे prepare करें भाई कई लोग होंगे जिनकी graduation में जिन्होंने अच्छे से पढ़ाई कि होगी उनको बहुत ज्यादा problem नहीं आने वाली है कई बच्चे ऐसे भी होंगे जो अब 15 दिन जो last की बच्चे हैं उसमें लगें last year के जो subject है उन पे especially focus रखना क्योंकि मेरा जो experience है वो यह बोलता है कि जो आपके final year graduation के subject है उनको जादा weightage मिलता है अब जितनी भी universities है उनमें mostly में last year का जो syllabus होता है physics का उसमें जो subject आते है वो आता है quantum mechanics एक आता है atomic and nuclear physics और एक आता है solid state physics तो यह तीन subjects आपको anyhow करके जाने है अब कैसे करने है वो भी मैं आगे section में आपको इसको बताऊंगा और यह तीन subject आपको करने ही करने है अब इनके आपके पास short notes होंगे आप finally year graduation में होंगे तो आपने confirm इसके exam भी दी होंगे तो आपको बहुत ज़्यादा इसमें मैनत करनी नहीं पड़ेगी इसलिए यह जो subject वेटेज वाले भी है और जल्दी से आपके prepare भी हो जाएंगे क्योंकि अपनी अभी recently आपने इनको बढ़ा है उसके बाद मैं बात करूँ optics subject एक ऐसा subject है जिसमें कोई guarantee नहीं रहती कि इसका question सही हो जाएगा क्योंकि दुनिया जहान के इसके अंदर formula है और दुनिया जहान क variety of question बनते हैं तो आपका optics अगर ठीक ठाक है मतलब यह first year या second year में आ जाता है second sem तक या third sem तक ज्यादा से ज्यादा पूछ लिया जाता है बहुत सारे formula होते हैं इसमें जो आपको simple पढ़ने वाली चीज है वो interference बहुत simple पढ़ सकता है उसके अलावा इसमें बहुत सारे question बन बनती है कि कोई confirmation नहीं है कि यहां से question आ गया तो आप कर ले जाओगे और यह जो मैंने आपको important बताए है यहां से question आ जाता है तो उसके हो जाने की probability बहुत ज्यादा हुरती है फिर अगर मैं बात करूँ electronics की तो electronics का fix pattern है कि question जो पूछे जाते हैं वो पूछे जाते हैं ओप गेट से हैं यह fix question है यहां से पूछे जाते हैं semiconductor के अंदर जीनर डायोड भी include है और उसके अलावा जो यह आपके जीनर डायोड के अलावा इसमें जो half wave rectifier full wave rectifier के formula है वो भी पूछ लिए जाते हैं उसके अलावा अगर आपको ज्यादा ही prepare करना है electronics के अंदर तो आप ज्य easy question इसके आते हैं thermodynamics and statistical की में बात करूँ तो thermodynamics में अगर आपको कुछ prepare करना है तो वो आप prepare करना Carnot cycle के जो questions है वो लगा लेना second log की जो efficiency के questions है formula है उनको कर लेना statistical mechanics में जो तीन आपकी statistics चलती है बो science team statistics फर्मीड राइक और उसके अलावा जो Maxwell Boltzman statistics पढ़ती है इनके आप basic जो concepts है वो पढ़ लेना कि कौन से statistics किसके लिए apply होती है और किसके लिए spin कितना होता है integral formula और ये सब इनके देख लेना बस इससे ज़्यादा इसमें कुछ नहीं आने वाला तो thermodynamics में एक कारनोट cycle में आपको बोला ATG और statistical mechanics के जो basics है बिलकुल basics वो पढ़ लेना वही से question बन है इसमें आपको complex complex number जो है वो आप prepare कर लेना उसके अलावा आप differential equation और जो vector algebra होता है differential equation वेक्टर algebra ये तीन चीज़े आप prepare कर लेना matrix अगर आप कर सको तो वो prepare कर लेना classical mechanics मैं आपसे मैं यह कहूंगा कि अगर आपको कुछ prepare करना है classical mechanics में तो वो आप prepare कर लेना central force central force उसके अलावा जो wave motion है wave motion जिसमें बहुत simple simple से formula होते है organ pipe के वो आप prepare कर लेना central force उसके अलावा gravitational force इसके formula देख लेना जो work power energy है उसके formula देख लेना उसके अलावा rigid body dynamics बड़ा सारा chapter है उसके आपको basic formula कहीं से मिल जाए 12th class वाले तो वो देख लेना बस इतना करना है आपक अब यह सब चीज़े आप prepare कैसे करोगे उसके हम बात कर लेते हैं मेरे चैनल पर आपको पुरानी playlist मिल जाएंगी यह playlist हलाकी CUETPG exam के लिए मैंने बनाई हुई है IIT exam के लिए भी है इनमें बहुत सारे आपको practice questions मिल जाएंगा question तो question नहीं रहते हैं चाहे वो SPPU के हों चाहे वो किसी अलग university entrance exam के हों question तो ऐसे वैसे ही रहेंगे optics का question ऐसा नहीं है कि SPPU में अलगतरी के से पूछ लिया जाएगा तो जैसा कि मैंने का optics में ज्यादा दिमाग लगाने की जरवत है नहीं तो optics के लिए आप मेरी यह जो playlist है optics and waves CUETPG 2024 IIT Jam 2024 या आप इसको गूगल जो YouTube है उ जल्दी से मिल जाएगी तो इसके अंदर आपको पांच lecture मिल जाएगी जिनके अंदर मैंने आपको practice questions और theory concept दोनों बताये हुएं वो prepare कर लेना sufficient है उसके बाद formula किसी को देखने formula revise मारने तो formula revision के ये playlist है ये इसमें आपको electronics के उसके अलावा mechanics के और जो दो तीन subject हो और है उन prepare है मतलब आपने ये बिल्कुल solution मैंने करा रखे हैं उसके अलावा जो questions ज्यादा तर exam में पूछे जाते हैं वो मैंने आपको कराये हुएं तो आपको ज्यादा इदर उदर भटकने की जरवत नहीं है इनको कर जाना last 15 दिन में इतना कर जाओ तो वो ही बहुत है इसके अला आपको मिलेगा निंजा प्रैप एप निंजा प्रैप एप बाई कपिल सर और ये जो एप है ये आपको गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करना पड़ेगा इस बैच के अंदर आपको बहुत सारे practice questions मिल जाते हैं उसके अलावा आपको बहुत सारी युनिवस्टी इसके PYQ में मिल जाते हैं लाइक आपको जामिया मिलिया के PYQ मिल जाएंगे AMU के PYQ मिल जाएंगे उसके अलावा MDU रहतक पंजाब युनिवस्टी चंडिगड ना दिबरुगड युनिवस्टी राजस्थान युनिवस्टी शीपैट ओडिशा इन सभी के आपको PYQ भी अव जाएगा इस बैच का जो प्राइज है वो किबल सत्रा सु रुपे रहने वाला है तो वापस से मैं बात करूँ यूट्यूब से और मैं आपकी क्या help कर सकता हूँ तो mathematical physics की complete playlist मिल जाएगी जिसमें मैंने आपको वह से जादा practice questions कराए हुए हैं जिसके अंदर complex, matrix, उसके अल EMT की मैं बात कर रहा था तो EMT के लिए ये वाली जो playlist है जादावपुर, Calcutta और MSC physics entrance 2023 के नाम से इस playlist के अंदर आपको जितने भी lectures मिलेंगे वो सारे के सारे EMT के मिलेंगे और EMT के practice questions हैं उनके अंदर उनको आप करके जाते हैं तो आपकी damn sure exam के अंदर बहुत जादा help होने बात करें कि आपको most important question चाहिए कि sir मेरे पास तो इतना भी time नहीं है बहुत जादा busy हो तुम लोग मेरे पास इतना भी time नहीं है कि मैं ये सब कर सकूँ जो आप बता रहे हैं आप तो मेरे को most important question बता दोगी कहां से करूँ तो ये जो playlist है जो की CUTPG 2003 CUTPG physics most important question नाम से बनी ह हुई है इसके अंदर आपको हर subject के करीबन 100-100 questions मिल जाएंगे जो की subject specific है ज्यादा तर इसी type के questions exam में पूछे जाते हैं तो इसको करके जाते हो तो बहुत अच्छी कासी help हो जाती है rapid revision करना है कुछ subjects revision के लिए आपको इस यहां पर भी मिल जाएंगे formula पहले भी बताया है मै और इसमें भी आपको बाकी के remaining subjects है वो मिल जाएंगे यहां से भी अपने formula revise कर सकते हैं पार्ट ए की बात कर ले तो पार्ट ए के लिए जो reasoning है और जो mathematical aptitude है उसके question आपको इस playlist के अंदर मिल जाएंगे तो किस तरह से आपको prepare करनी है मैंने आपको बता दिया है एक्जाम के अंदर किसका capabilities रहेगा SH कुछ mention नहीं है आपके पास 15 दिन है 15 दिन में अगर आप 1.5x पे चलागी यह playlist भी देख देख के जाते हैं यह वीडियो देख के जाते तो बहुत जादा आपके अच्छी कासी preparation हो सकती है और जैसा कि मैंने कहा अगर आपके पास time है या आप कर सकत आते हैं मतलब कि मेरा कहने का मतलब यह है कि जैसे पंजाब यूनिवस्टी के में बात करूँ या मैं बात करूँ SPPU online entrance exam की तो ऐसा तो हैने कि पंजाब में कोई बहुत अलग question पूछ ले जाएंगे और SPPU में तो वो आपको एक level का पता लग जाएगा कि किस तरह का question पूछ है और आपका admit card कबसे download होगा जो भी लोग इस video को देख रहे हैं जिनोंने अभी तक भी video को like नहीं किया है प्लीज video को like जरूर कर दे चैनल को subscribe नहीं किया है चैनल को subscribe कर दे और share जरूर कर दे मिलते है next video में till then thank you bye bye